दोस्तों, मार्कस स्टोइनिस की घातक गेंद पर गंभीर रूप से चोटिल हो गए केएल राहुल, तो उनकी पत्नी अथिया शेट्टी के आंखों में आंसू आ गए। जी हां, आपको बता दें, अनिर्णायक मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया के दिए गए 270 रन के लक्ष्य का पीछा करने के लिए केएल राहुल विराट कोहली के साथ बल्लेबाजी कर रहे थे। तभी पारी के तेईसवें ओवर में मार्कस स्टोइनिस की गेंद पर वो चकमा खा जाते हैं और वो सीधा जाकर उनकी थाई पर लगती है और वो गंभीर रूप से चोटिल हो जाते हैं। बीच मैदान में ये दर्द से कहरा उठे, ऐसा लग रहा था कि वो चोटिल हो गए हैं। राहुल का दर्द उनकी पत्नी से सहन नहीं हुआ। अथिया के तो होश ही उड़ गए थे, बड़ी मुश्किल से वो अपने आंसू को छुपा रही थी। तो दोस्तों, राहुल और शुभमन में सबसे बेहतरीन खिलाड़ी आप किसे मानते हैं, कमेंट में जरूर बताइएगा।